नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल AK All-Rounder में। दोस्तों आज के इस वीडियो में फिर आप लोग के सामने reasoning का एक शानदार लाजवाब चैप्टर्स लेकर उपस्थित हुआ हूं। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे statement conclusion यानी कि कथन निष्कर्ष। अक्सर एग्जाम में यहाँ से इस चैप्टर से एक क्वेश्चन अवश्य पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में statement conclusion यानी कि कथन निष्कर्ष से पांच क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे। अगर आप इन पांचों क्वेश्चंस को ध्यान से देख लेते हैं और समझ लेते हैं तो आज के बाद इस टॉपिक से, इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन आपका रॉन्ग नहीं होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे और ध्यान से एक एक पॉइंट को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Statement conclusion यानी कि कथन निष्कर्ष। आपको बता दें कि इस चैप्टर में आपको statement दिया हुआ रहेगा यानी कि कथन दिया हुआ रहेगा। आपको उस कथन को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इस कथन को पढ़ने के बाद आपको Conclusion पढ़ना है यानी कि निष्कर्ष पढ़ना है और इसके बाद आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा Conclusion जो है, कौन सा निष्कर्ष जो है वह सही है और कौन सा Conclusion यानी कि कौन सा निष्कर्ष जो है वह रॉन्ग है, गलत है। और आपको बता दें कि आपको statement को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इसके बाद ही निष्कर्ष को सिलेक्ट करना है, अपने मन से कुछ नहीं करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे, statement में दिया हुआ है, कथन में दिया हुआ है कि मेरा प्रथम तथा सबसे महत्व का काम इस नगर का सौंदर्यीकरण करना है। यदि एक्स और वाई नगर ऐसा कर सकते हैं तो इसे हम क्यों नहीं कर सकते हैं। पदभार ग्रहण करने के पश्चात नगर जेड के नगर पालिका आयुक्त का यह बयान है, यह statement है। चलिए नेक्स्ट आते हैं Conclusion पे। फर्स्ट Conclusion में दिया हुआ है नगर जेड के लोग अपने नगर की वर्तमान बदसूरती से अवगत नहीं है। आपको बता दें कि पहला जो Conclusion है, पहला निष्कर्ष जो है वह रॉन्ग है। Statement में दिया हुआ था कि पदभार ग्रहण करने के पश्चात नगर जेड के जो नगर पालिका आयुक्त का जो बयान था, उनका कहना था कि मेरा प्रथम तथा सबसे महत्व का काम इस नगर का सौंदर्यीकरण करना है। यदि एक्स और वाई नगर ऐसा कर सकते हैं तो इसे हम क्यों नहीं कर सकते। उनका यही कहना था कि अगर एक्स और वाई नगर जो है वह अपने नगर का सौंदर्यीकरण कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं, यानी कि जेड नगर क्यों नहीं कर सकता है। नेक्स्ट चलिए आते हैं सेकेंड Conclusion पे। सेकेंड Conclusion में दिया हुआ है कि वर्तमान आयुक्त ने एक्स और वाई नगरों में काम किया है तथा उन्हें नगरों के सौंदर्यीकरण का अच्छा अनुभव है। ऐसा statement यानी कि ऐसा कथन में नहीं दिया हुआ है कि नगर जेड के नगर पालिका आयुक्त जो है वह एक्स और वाई के भी नगर पालिका आयुक्त रह चुके हैं। यह ऐसा statement में कहीं पे दिया हुआ नहीं है, इसलिए आपका Conclusion टू जो है वह भी रॉन्ग है, यानी कि निष्कर्ष वन और टू दोनों रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट आते हैं सेकेंड एग्जाम्पल की तरफ। सेकेंड एग्जाम्पल होगा आपके स्क्रीन पे। Statement में दिया हुआ है कि सिनेमा हॉल के टिकट काउंटरों पर भीड़ नहीं रहने के कारण अब यह घाटे का व्यापार बन गया है।
चलिए नेक्स्ट आते हैं Conclusion पे। Conclusion में दिया हुआ है कि आम लोग अब सिनेमा में रुचि नहीं लेते हैं, यह सही है, करेक्ट है। आम लोग अब सिनेमा में रुचि नहीं लेते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड Conclusion की। लोग टीवी में सिनेमा देखना ज़्यादा पसंद करते हैं, यह भी करेक्ट है। लोग टीवी में सिनेमा देखना ज़्यादा पसंद करते हैं। आज के समय में लोग टीवी से ज़्यादा स्मार्टफोन में रमे हुए हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड एग्जाम्पल की ओर। थर्ड एग्जाम्पल होगा आपके स्क्रीन पे Statement यानी कि कथन में दिया हुआ है कि देश में व्याप्त भ्रष्टाचार से तंग आकर एक वयोवृद्ध नेता ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा कि सेना को कुछ दिनों के लिए सत्ता संभाल लेना चाहिए। चलिए नेक्स्ट आते हैं Conclusion में। Conclusion फर्स्ट में दिया हुआ है कि सेना से भ्रष्टाचार अपेक्षित नहीं है। आपको बता दें कि पहला जो निष्कर्ष है वह करेक्ट है, सेना से भ्रष्टाचार अपेक्षित नहीं है, राइट है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं Conclusion टू की। Conclusion टू में दिया हुआ है सेना देश का शासन व्यवस्था राजनीतिज्ञों से बेहतर ढंग से चला सकते हैं। ऐसा कोई जरूरी नहीं कि सेना जो है वह देश का शासन व्यवस्था जो राजनीतिज्ञ है उससे बेहतर ढंग से चला सकते हैं, यानी कि आपका Conclusion नंबर टू जो है वह रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड एग्जाम्पल होगा आपके स्क्रीन पे। Statement में दिया हुआ है कि एक्स कंपनी के माध्यम से जितने भी फिल्म रिलीज हुई लगभग सभी सफल हुए हैं, सभी सक्सेसफुल हुए हैं, सभी सुपर हिट हुए हैं। Conclusion की अगर बात करें, निष्कर्ष की अगर बात करें तो फर्स्ट Conclusion में दिया हुआ है कि इस कंपनी के मैनेजमेंट को फिल्म परख में अच्छी जानकारी है, यानी कि Conclusion वन यानी कि निष्कर्ष वन जो है वह करेक्ट है, ट्रू है। आपको बता दें कि कंपनी के मैनेजमेंट को फिल्म परख की अच्छी जानकारी है, तभी तो फिल्म जो है वह सुपर हिट हो रही है। फिल्म जो है वह लगभग सभी फिल्म जो है, सभी मूवी जो है वह सफल हो रही है। इसलिए आपका Conclusion वन जो है वह करेक्ट है, क्योंकि Conclusion वन में दिया हुआ है कि इस कंपनी के मैनेजमेंट को फिल्म परख में अच्छी जानकारी है। चलिए नेक्स्ट आते हैं सेकेंड Conclusion की तरफ। सेकेंड Conclusion में दिया हुआ है अच्छे निर्माता निर्देशक एक्स कंपनी के माध्यम से फिल्म रिलीज करना चाहते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। रिलीज करने के लिए एक्स कंपनी के पास ही संपर्क करे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। अच्छे निर्माता और निर्देशक जो है वह दूसरे कंपनी से भी मूवी को रिलीज कर कर सफल यानी कि सुपरहिट बना सकते हैं, ऐसा Statement में कहीं कोई जानकारी नहीं है, इसलिए आपका Conclusion टू जो है वो रॉन्ग है, Conclusion वन जो है वह करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल्स होगा आपके स्क्रीन पे। Statement में दिया हुआ है कि भारत के विभिन्न उद्योगों में झारखंड के मजदूरों की मांग सबसे अधिक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं Conclusion पे यानी कि निष्कर्ष पे। निष्कर्ष वन में दिया हुआ है कि झारखंड के मजदूर अन्य प्रदेशों के मजदूरों की अपेक्षा ज़्यादा दक्ष होते हैं। यह करेक्ट है, ट्रू है, राइट है, यानी कि निष्कर्ष वन जो है वह आपका करेक्ट है। इसीलिए झारखंड के मजदूर जो हैं वह अन्य प्रदेशों के मजदूरों की अपेक्षा ज़्यादा दक्ष होते हैं और इनकी मांग जो है, डिमांड जो है वह अधिक है। आप देखे होंगे लॉकडाउन के समय में झारखंड के जो मजदूर थे वह लद्दाख के क्षेत्र में जाकर रोड बनाए थे एक महीना के अंदर। चलिए नेक्स्ट आते हैं सेकेंड Conclusion पे, यानी कि सेकेंड निष्कर्ष पे। सेकेंड निष्कर्ष में दिया हुआ है कि झारखंड के मजदूर अन्य प्रदेशों के मजदूरों की अपेक्षा ज़्यादा सस्ता है। यह भी ट्रू है, यह भी राइट है, यानी कि झारखंड के जो मजदूर है वह अन्य प्रदेशों के मजदूरों की अपेक्षा इनका जो चार्ज है वह कम है, यानी कि सस्ता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि झारखंड के जो मजदूर है वह चीप एंड बेस्ट है। झारखंड के जो मजदूर की मांग इसलिए सबसे अधिक है क्योंकि अदर प्रदेश के मजदूरों की अपेक्षा ज़्यादा दक्ष होते हैं और अदर प्रदेश के यानी कि अन्य प्रदेशों के मजदूरों की अपेक्षा ज़्यादा सस्ता है। यानी कि Conclusion वन और Conclusion टू दोनों करेक्ट है, निष्कर्ष वन और टू दोनों करेक्ट है। तो फ्रेंड्स, हमें उम्मीद है कि आपको statement conclusion के जो आज पांच एग्जांपल्स आपको बताए गए हैं, पांचों एग्जांपल्स आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।